इस कहानी की शुरुआत होती है तब के फ्यूचर से जब पृथ्वी के चारों तरफ़ एक खतरनाक वायरस फैल चुका था। ये वायरस इतना खतरनाक था कि अगर कोई भी इंसान उसके कांटेक्ट में आता तब वो एक ही दिन में मारा जाता। पर अगर ये वायरस इसी तरीके से फैलता रहा तब पृथ्वी पर से इंसानों का नामो निशान ही खत्म हो जाएगा। इसलिए दुनिया भर के सारे वैज्ञानिक एक साथ मिलकर प्रोजेक्ट बनाते हैं, जिसके अंदर उन्हें कैसे भी करके इंसानों को एक सेफ़ जगह पर लेकर जाना पड़ेगा। इसलिए कई दिनों की रिसर्च के बाद वैज्ञानिकों ने यह डिसाइड किया कि वो अगर पृथ्वी पर नहीं रह सकते तो उन्हें पृथ्वी के ज़मीन के अंदर जाना पड़ेगा। इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान रखते हुए वैज्ञानिकों ने ज़मीन के अंदर बहुत सारे बंकर्स बना दिए थे। ये बंकर ज़मीन से 30-30 फीट की गहराई में होते हैं। इसके अंदर ही इंसानों को वायरस से बचा कर रखा जा सकता था, लेकिन बंकर्स की संख्या कम थी और लोग बहुत ज़्यादा, इसीलिए लॉटरी सिस्टम के अकॉर्डिंग सभी को इस बंकर में रहने के लिए चुना जाने वाला था। जिनका नाम लॉटरी सिस्टम में आ चुका था उन्हें बंकर्स तो अलॉट हो जाते हैं, लेकिन बाकी सभी को मरने के लिए धरती पर ही छोड़ दिया जाता है। वैज्ञानिकों का मानना था कि इन सारे लोगों को बंकर के अंदर सत्तर दिनों तक रहना होगा, क्योंकि सत्तर दिनों तक उस वायरस का असर पूरी तरीके से खत्म हो चुका होगा। और जब बंकर के अंदर मौजूद ये सारे लोग धरती पर जाएँगे तब ये इंसानियत की एक नई शुरुआत कर सकते थे। हर एक बंकर के अंदर सिर्फ़ एक ही आदमी रह सकता था, जो कि अलग अलग जगहों पर बनाए गए थे। वैज्ञानिकों ने तो साथ साथ लोगों का एक ग्रुप बना दिया था, जिससे कि वो अपने बंकर में बैठकर बाकी लोगों से स्क्रीन पर बातें कर सकते थे। अब हमें उसी तरीके से सात लोगों का एक ग्रुप दिखाया जाता है। सभी लोगों के नाम अलग अलग सिटीज़ के नामों के ऊपर रखे गए थे, क्योंकि उनका बंकर भी उसी सिटी में मौजूद था। उन सभी को वहाँ पर पूरा एक हफ़्ता होने आ चुका होता है और अभी से ही उन लोगों को अकेलापन महसूस होने लगा था। पर तभी ऑरलैंडो नाम का एक आदमी जो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव होता है, वो बाकी लोगों को डीमोटिवेट करने लगा था। ऑरलैंडो कहता है कि हम सब यहाँ से कभी बाहर ही नहीं निकलने वाले। और तो और ऑरलैंडो गुस्सा होकर ये कहने लगा था कि वो असली दुनिया में एक सीरियल किलर था, जिससे कि बाकी छह लोग थोड़ा सा डरने लगे थे। तभी डेनवर नाम का एक आदमी जो आईटी कंपनी में एक डेवलपर था, वो कहता है कि मैं सिस्टम को हैक करके ऑरलैंडो के कनेक्शन को काट सकता हूँ, जिससे कि ऑरलैंडो हमेशा के लिए हमसे डिस्कनेक्ट हो जाएगा। हालाँकि कुछ लोग इस बात के अगेंस्ट होते हैं, क्योंकि अगर ऑरलैंडो का कनेक्शन काटा गया तब वो अकेला होने के साथ साथ काफ़ी एग्रेसिव भी हो जाएगा और शायद जब उसे बंकर से बाहर निकाला जाए तब वो और भी लोगों का कत्ल करे। लेकिन डेनवर ने तो सिस्टम को हैक करके ऑरलैंडो का कनेक्शन काट दिया था, जिससे कि ऑरलैंडो अब बाकी लोगों से कभी भी बात नहीं कर सकता। ये तो ऑरलैंडो के लिए जेल से भी बदतर सिचुएशन थी। अब कुछ देर बाद फिनिक्स नाम की एक औरत डेनवर के पास आकर ये कहती है कि हमने ये सही किया कि नहीं, क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो ऑरलैंडो के लिए ये एक मर्डर है। पर तभी डेनवर फिनिक्स को समझाता है कि हमें इस सिचुएशन में टफ डिसीज़न लेने ही पड़ेंगे, क्योंकि छोटे छोटे डिसीजंस हमारे आगे बढ़ने का रास्ता हो सकते हैं। हमें यहाँ ये भी पता चलता है कि फिनिक्स और डेनवर एक दूसरे से प्यार करते थे, हालाँकि वो एक दूसरे से कभी मिले नहीं, पर एक दूसरे के बिहेवियर और चेहरे को देखते देखते उन दोनों में प्यार पनपने लगा। अब यहाँ बंकर के अंदर सभी लोगों को पूरे आठ महीने बीत चुके थे। यहाँ ह्यूस्टन नाम के एक आदमी के बंकर का सिस्टम थोड़ा सा खराब हो चुका होता है, क्योंकि सभी बंकर्स के अंदर टाइम टू टाइम धरती के हिसाब से दिन और रात हुआ करते थे। अगर रात होगी तो सारे लाइट्स रात की तरह ही चमकने लगेंगे, पर अब ह्यूस्टन के सिस्टम में ये खराबी आने के कारण कभी भी दिन हो जाता था और कभी भी रात, जिससे कि ह्यूस्टन के डेली रूटीन में काफी ज्यादा फर्क दिखने लगता है। और तो और ह्यूस्टन की तबीयत भी खराब हो चुकी थी, पर ये छोटी बात समझकर बाकी लोग अपने अपने काम में लग गए थे। उन सभी को दिन में एक एक काम दिया जाता था जिससे कि सभी लोग बिजी रहें। सभी के मॉनिटर पर हमेशा एक डेटा दिखाया जाता था जिसमें कि ये मेंशन होता है कि जमीन के अंदर वायरस का परसेंटेज कितना है और कितने लोग मारे जा चुके हैं। पर अब ओवरऑल सिस्टम में कुछ खराबी आने के कारण वो डेटा उन्हें दिखाई नहीं देता। देखते ही देखते सिस्टम में मौजूद ये छोटी सी गड़बड़ी सभी के सिस्टम में फैल जाती है। डेनवर और फिनिक्स को लग रहा था कि धीरे धीरे उनका लाइफ सपोर्ट सिस्टम भी खराब हो जाएगा और फिर वो सब यहाँ से निकलने से पहले ही मारे जाएंगे। सभी लोग इन सारी चीजों की वजह से बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं। तभी कुछ देर बाद फिनिक्स डेनवर के पास आकर कुछ बातें कर रही थी कि इन सारी चीजों की वजह शायद वो हो सकती है जब तुमने आठ महीने पहले सिस्टम को हैक करके ऑरलैंडो का स्क्रीन बंद किया था। शायद से ये हैकिंग ओवरऑल सिस्टम में फैलने की वजह से खराब होने लगी है। इसीलिए फिनिक्स डेनवर को कह रही थी कि तुम सिस्टम को फिर से हैक कर लो और ऑरलैंडो का स्क्रीन ऑन करके देखो, शायद से इन सारी चीजों से उन्हें एक अच्छा रास्ता मिल जाए। पर डेनवर फिनिक्स से कहता है कि ये इतना भी आसान काम नहीं है, थोड़ी सी गलती और उनका पूरा सिस्टम करप्ट हो जाएगा। लेकिन डेनवर को भी कहीं ना कहीं लग रहा था कि ये उसकी ही गलती है, इसीलिए अब डेनवर बड़ी मेहनत करते हुए लग गया था सिस्टम को फिर से हैक करने के लिए। कई दिनों तक तो वो हैकिंग में ही लगा रहता है और अब आखिरकार उसने ऑरलैंडो का मॉनिटर ऑन कर दिया था, पर डेनवर को तो ऑरलैंडो के रूम में कोई दिखाई ही नहीं देता। जब ये बात बाकी लोगों को पता चली तब बॉस्टन नाम का एक आदमी डेनवर पर काफी गुस्सा होने लगा था, क्योंकि डेनवर की इस तरीके की हैकिंग करने की वजह से उनका पूरा लाइफ सपोर्ट सिस्टम में खराबी आ सकती थी। लेकिन अब डेनवर किसी की भी बात ना मानते हुए ऑरलैंडो के सिस्टम की पूरी कैमरा रिकॉर्डिंग चेक करने लगा था। हालांकि सारी फुटेजेस एकदम ब्लर दिखाई दे रही थी, इसीलिए वो सब ऑरलैंडो को अच्छे से देख नहीं पा रहे थे। पर डेनवर ने इतना तो देख लिया था कि उस बंकर का दरवाजा ओपन है, जिसका मतलब ये हो सकता है कि ऑरलैंडो इस बंकर से बाहर निकल चुका है। पर आखिर ये कैसे हो सकता था? कोई भी इंसान अंदर की तरफ से बंकर कभी खोल ही नहीं सकता। डेनवर और बाकी सब इन सारी चीजों की इन्वेस्टिगेशन करने में लग जाते हैं। पर यहाँ ह्यूस्टन, जिसके बंकर की सारी डे और नाइट की चीजें खराब हो चुकी थीं, वो तो कितने दिनों से अच्छे से सोया भी नहीं था। इन सारी चीजों का इफेक्ट ह्यूस्टन के दिमाग पर पड़ता ही जाता है और अब तो ह्यूस्टन आउट ऑफ कंट्रोल होकर अपने सर को दीवार पर पटकने लगा था। इन सारी चीजों की वजह से ह्यूस्टन का मॉनिटर थोड़ा सा ब्लर हो जाता है और अब डेनवर और बाकी सभी ने ये देखा कि ह्यूस्टन के बंकर का दरवाजा खुलकर कोई अंदर घुसा और ह्यूस्टन को लेकर अपने साथ चला गया।
किसी को नहीं पता होता कि आखिर ये कौन था और ह्यूस्टन कहाँ चला गया। लेकिन अब बचे हुए पाँचों लोग बहुत ही ज़्यादा डरने लग जाते हैं। उन्हें ये कैसे भी पता करना था कि आखिर बंकर के बाहर हो क्या रहा है, जिसके लिए उन्हें तुरंत बाहर निकलकर चेक करना पड़ेगा। लेकिन बॉस्टन सभी को बता रहा था कि अगर हम सब बाहर गए तब वायरस की वजह से मारे जाएँगे और हम सभी इंसानियत की लास्ट उम्मीद हो सकते हैं, इसीलिए हमें अपने बंकर के अंदर ही रहना चाहिए। अब यहाँ अटलांटा अपने बंकर के अंदर अलग अलग चीज़ों को हटाकर देखने लगी थी। तभी अचानक अटलांटा एक पाइप को हटाती है जिसके अंदर से खाना आता था। तब उसने देखा कि दूसरी तरफ़ एक खाली जगह है, जिससे कि ये कंफर्म हो गया था कि वो सब ज़मीन के अंदर नहीं, बल्कि कहीं और पर मौजूद है। क्योंकि अगर वो ज़मीन के अंदर मौजूद थे, तब पाइप की दूसरी तरफ़ मिट्टी होनी चाहिए थी। अटलांटा सभी को ये बता ही रही थी, तभी अचानक उसका भी सिस्टम क्रैश होने लग जाता है। अटलांटा के मॉनिटर पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। तभी अटलांटा के बंकर में कोई आदमी घुसता है और उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। थोड़ी देर बाद जब अटलांटा का मॉनिटर साफ़ हुआ, तब सभी लोग ये देखते हैं कि अटलांटा अपने बंकर में मौजूद ही नहीं है, जिसके वजह से तो बचे हुए लोग और भी ज़्यादा डर चुके थे। शिकागो नाम का एक आदमी इतना ज़्यादा पैनिक हो गया था कि वो सुसाइड कर लेता है और अब उस बंकर में सिर्फ़ और सिर्फ़ तीन ही लोग बचे थे, डेनवर, फिनिक्स और बॉस्टन। उन तीनों को कुछ नहीं समझ रहा था कि आखिर उनके साथ हो क्या रहा है। इसीलिए अब डेनवर सारी चीज़ें पता करने के लिए सिस्टम को फिर से हैक करता है। उसने बड़ी मेहनत करके ज़मीन में मौजूद सारे बंकर्स का डेटा निकाला। तब जाकर डेनवर को रियलिटी पता चलती है कि ज़मीन के अंदर लाख बंकर को बनाया नहीं गया था, बल्कि ज़मीन के अंदर तो हज़ार से भी कम बंकर मौजूद होते हैं। और तो और उनमें से आधे से ज़्यादा बंकर खाली हो चुके थे, क्योंकि उसमें रह रहे कई लोग गायब हो चुके थे या फिर सुसाइड कर चुके थे। इस बात से फिनिक्स काफ़ी घबरा गई थी और उसे लग रहा था कि उन्हें कुछ करना चाहिए। इसीलिए अब फिनिक्स भी अपने बंकर के अंदर चारों तरफ़ बाहर निकलने का रास्ता ढूँढने लग जाती है। फिनिक्स ने वायर से बने हुए एक गुच्छे को तोड़ दिया था, जिससे कि फिनिक्स के बंकर का दरवाज़ा ओपन हो जाता है। फिनिक्स जल्द से जल्द ये बात डेनवर और बॉस्टन को भी बताती है। फिनिक्स की बात मानकर अब डेनवर और बॉस्टन ने भी वो सारे वायर्स निकाल दिए थे, जिससे उनके भी बंकर के दरवाजे ओपन हो जाते हैं। और अब फिनिक्स, डेनवर और बॉस्टन एक एक करके दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल रहे थे। पर उन्होंने देखा कि वो कोई ज़मीन के अंदर मौजूद बंकर में नहीं मौजूद हैं, बल्कि उनके सामने तो बड़ी बड़ी खिड़कियाँ मौजूद थी जो एक अपार्टमेंट की होती हैं। एक एक करके जब वो तीनों बाहर निकले तब इतने समय बाद सूर्य की किरणें उनकी आँखों पर पड़ रही थी। वो तीनों तो कुछ समय तक कुछ भी देख ही नहीं पा रहे थे। और अब इतने समय बाद डेनवर, फिनिक्स और बॉस्टन ने देखा कि चारों तरफ़ का मौसम एकदम नॉर्मल है और किसी भी तरीके का वायरस नहीं फैला हुआ। यानी कि उन सभी से साफ़ साफ़ झूठ कहा गया था। इसीलिए अब वो तीनों यहाँ से भागने का डिसाइड करते हैं। पर गेट के पास सिक्योरिटी गार्ड्स मौजूद थे। इसीलिए अब बॉस्टन, डेनवर और फिनिक्स को यहाँ से भागने के लिए कहता है ताकि वो सिक्योरिटी गार्ड्स का ध्यान भटका सके। बॉस्टन तो उनसे दूर भागने लगा था, जिससे कि सिक्योरिटी गार्ड उसका पीछा करने लग जाते हैं। और वहीं डेनवर और फिनिक्स अपनी जान बचाकर उसी अपार्टमेंट के एक ऑफ़िस में आ गए थे।
पर अब उन दोनों के सामने एक लेडी आ जाती है जिसने उन दोनों को ही गन पॉइंट पर ले लिया था। दरअसल ये लेडी एक वैज्ञानिक होती है जिसने कि इन सारे प्रोजेक्ट को तैयार किया था। वो लेडी फीनिक्स डेनवर से अलग रहने के लिए कह रही थी क्योंकि डेनवर एक सीरियल किलर था। दरअसल बात ये होती है कि उस लेडी ने एक ऐसा एक्सपेरिमेंट तैयार किया था जिसमें कि शहर के सारे क्रिमिनल्स और सीरियल किलर को सजा दी जाएगी और इसीलिए उन्हें इन सारे बंकर्स में बंद करके कई सालों तक रखा जाता था, जिससे कि अपराधी अपनी गलती का एहसास कर पाए। लेडी ने सरकार के साथ बात करके इस प्रोजेक्ट को अप्रूव भी करा लिया था, यानी कि धरती पर वायरस फैलना और जमीन के अंदर बंकर्स मौजूद होना ये सब एक कहानी थी। उन सारे बंकर्स के अंदर जो भी लोग थे वो सभी अपराधी होते हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में बुरे से बुरी चीजें की थी। डेनवर तो एक सीरियल किलर होने के साथ साथ लड़कियों का बहुत ही ज्यादा अय्याश था। वो अलग अलग डेटिंग साइट पर लड़कियों को डेट करता और उन्हें आखिर में मार देता। और अब यहाँ फीनिक्स को भी डेनवर की असली सच्चाई पता चल गई थी। डेनवर तो फीनिक्स से प्यार करने का नाटक कर रहा था ताकि वो एक दिन उसके पास पहुंच सके। और अब उस लेडी ने डेनवर और फीनिक्स दोनों को ही बेहोश कर दिया था। कुछ देर बाद फीनिक्स को होश आता है और वो अपने आप को एक चेयर पर बंधा पाती है। उसके सामने डेनवर भी मौजूद था जो उसे लगातार गंदी नजरों से घूरता जा रहा होता है। अब यहाँ फीनिक्स डेनवर के साथ उसके सारे अपराधी दोस्तों को एक साथ बुलाया जाता है और उन्हें बंकर्स के अंदर वापस रखा जाता है। फीनिक्स और डेनवर ऑरलैंडो से भी मिलते हैं जो उनके साथ खड़ा था, पर अब ऑरलैंडो एकदम से पागल होकर सिक्योरिटी गार्ड की गन लेकर डेनवर को मारना चाहता था, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स उल्टा ऑरलैंडो को ही जान से मार देते हैं। जिसके बाद डेनवर, फीनिक्स और बहुत सारे अपराधी जिन्होंने अपनी लाइफ में काफी सारे कत्ल किए थे, उन्हें उस अपार्टमेंट के बंकर में वापस डाल दिया गया था। लेकिन इस बार बंकर के अंदर जो उन्हें पहले फैसिलिटीज मिल रही थी वो अब पूरी तरीके से बंद हो चुकी थी। वो सारे रूम तो एक काल कोठरी जैसे थे जहाँ का माहौल बहुत ही ज्यादा डरा देने वाला था। दरअसल अब सरकार ने उस लेडी के प्रोजेक्ट को बंद कर दिया होता है क्योंकि उन्हें लगता था कि बंकर जैसे इस माहौल को बनाकर वो अपराधियों के माइंड को चेंज कर सकते थे। पर अब सरकार ने अपने पुराने तरीकों को ही अपनाना स्टार्ट किया और अब फीनिक्स, डेनवर जैसे कई सारे कातिलों को इसी तरीके के काल कोठरी में रखा जाता है जिससे कि वो अपनी गलती पर अफसोस कर सकें और बदल सकें। इसी तरीके से हमारी ये डरा देने वाली कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।